छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जिले के सोनाखान प्रवास में रहे, जहां शहीद वीर नारायण के स्मारक पहुंचकर श्रद्धांजलि अर्पित की, साथ ही सभा स्थल को संबोधित किया। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साथ कैबिनेट मंत्री अमरजीत भगत, शिवकुमार डहरिया, अनिला भेड़िया, प्रेमसाय सिंह टेकाम के अलावा संसदीय सचिव शकुंतला साहू और चंद्रदेव राय मौजूद रहे। सीएम भूपेश बघेल शहीद वीर नारायण सिंह के कर्मभूमि और जन्मभूमि सोनाखान पहुंचे और शहादत दिवस के अवसर पर शहीद के समाधि जाकर श्रद्धांजलि अर्पित की। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल निर्धारित समय से 50 मिनट देरी से पहुंचे, लेकिन सोनाखान में लोगों की भीड़ हजारों की संख्या में थी, जो सीएम के आने तक डटे रहे। आपको बता दें कि यहां मुख्यमंत्री ने शहीद वीर नारायण सिंह के वंशजों का शॉल और श्रीफल से सम्मान किया। वहीं शहीद वीर नारायण सिंह को भारत के वीर सपूत और गरीबों की हितैषी बताया। मुख्यमंत्री ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि शहीद वीर नारायण सिंह ने अंग्रेजी शासन से मुकाबला कर सम्मान की रक्षा की और स्वाभिमान के साथ जिंदगी जी। श्री बघेल ने कहा कि देश भर में छत्तीसगढ़ ही ऐसा प्रदेश था जहां कोरोना काल में गरीबों को तीन महीने का इकट्ठा राशन दिया गया। साथ ही बीते वर्ष किसानों से धान खरीदी के समर्थन मूल्य के अलावा बोनस राशि को अभी तक तीन किश्तों में राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत प्रदान किया गया है, जिसमें पहला किस्त 21 मई, दूसरी 20 अगस्त, तीसरी किस्त 1 नवंबर के साथ चौथी किस्त मार्च में देने की बात कही। इसके अलावा श्री बघेल ने कहा कि किसानों को इस वर्ष दूर धान बेचने जाना पड़ता था, जिसके लिए सरकार ने कई गांवों को अलग का कम गांव को सम्मिलित कर एक धान खरीदी केंद्र खोला है, जिससे किसानों के समय के साथ धान बेचने में परेशानियों का सामना न करना पड़े। इसके अलावा मुख्यमंत्री बघेल ने किसानों की मांग पर कटे रकबे को किसानों से आवेदन देकर तत्काल मौजूद कलेक्टर को भौतिक सत्यापन कर जोड़ने के लिए निर्देशित किया। साथ ही शहीद वीर नारायण की मूर्ति का स्थापना जिला मुख्यालय के कलेक्टर परिसर में करने की बात कही।
वीर नारायण सिंह जी के कर्मभूमि और जन्मभूमि को नमन करने का अवसर मिला और इसको पर्यटन के रूप में विकसित हम लोग करेंगे। यहाँ भी आदमकद प्रतिमा लगेगी और जिला मुख्यालय में भी वीर नारायण सिंह जी के आदमकद प्रतिमा की स्थापना की जाएगी।
सर पर, परिजन लगातार नाराज रहे हैं सरकार से चाहे बीजेपी को चाहे कांग्रेस की हो।
मैंने बात की, अभी घोषणा की, इन परिवार के सदस्यों को दस हज़ार रुपया इन लोगों को पेंशन सम्मान निधि मिलना चाहिए और वो मिलेगा। Thank you.